महानगर पालिका को अपनी बस की टिकट से हर महीने 6 करोड़ रुपए की आय हो रही थी, लेकिन अब हर महीने 4 करोड़ रुपए ही मिल रहे हैं। दूसरी ओर ईंधन की मूल्य वृद्धि के कारण हर महीने छियासी लाख रुपए और वर्ष भर में 10 करोड़ बत्तीस लाख रुपए का खर्च बढ़ गया है। इस घाटे को कम करने के लिए यात्री किराए में बढ़ोतरी किए जाने की संभावना है।
आपली बस के बेड़े में डीजल और सीएनजी से चलने वाली 435 बसें शामिल है। इनमें जेएनएनआरयूएम की स्टैंडर्ड 240, मीडियम 150 और 45 मिनी बसें हैं। डीजल और सीएनजी पर हर महीने 12 करोड़ 30 लाख रुपए खर्च करने पड़ते हैं। पिछले कुछ दिनों में डीजल की कीमतों में भारी वृद्धि हुई है, वहीं सीएनजी के भाव भी बढ़ रहे हैं। इससे मनपा के परिवहन विभाग पर आर्थिक बोझ बढ़ रहा है। स्टैंडर्ड बस में प्रति किलोमीटर के लिए ईंधन पर उनहत्तर रुपये नब्बे पैसे खर्च करने पड़ते हैं, जबकि मीडियम बस पर प्रति किलोमीटर चौंसठ रुपये उन्नीस पैसे और मिनी बस के लिए उनचास रुपये तिरानवे पैसे खर्च करने पड़ते हैं। डीजल के दाम बढ़ने पर इस खर्च में प्रति किलोमीटर दो रुपये की वृद्धि हुई है। पिछले वर्ष परिवहन विभाग के लिए बजट में 108 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया था, लेकिन बढ़े हुए खर्च को ध्यान में रखकर पूर्व सभापति बंटी कुकड़े द्वारा पेश किए गए परिवहन विभाग के बजट में 145 करोड़ रुपए की मांग की गई है।
बॉस ने मीटिंग बुलाई।
क्या यार, आदमी की तकलीफ को तो समझो। बार बार उठो बैठो उठो बैठो।
जनाब, तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है। बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। अभ्युदय पाइल्स लेजर हॉस्पिटल, लोहार समाज भवन के पीछे, महापुष्प सोसाइटी, शताब्दी नगर चौक से मनीष नगर रोड, nagpur. कॉल और विजिट करें www.pilesfistulacure.com।